हलो दोस्तों स्वागता आप से विगाद के अपने यूट्यूब चैनल नरुका ओनलाइन क्लासेज में आज ही इस वीडियो में प्राथमी शिष्चा पूनता प्रमान पर दो जाएबाइस का मोडल पेपर करने वाले जो कि RBSC ने खुद दिया है कक्षा आर्ट का विग्यान का और दोस्तों यह जो पेपर है इससे आपको जो 20 नमबर हो 100% मिलेंगे यह मैं कारंटी के साथ दे रहा हूं क्योंकि जब हमने असेस्टी के पेपर दिया तो इसके अंदर 20 नमबर के जो मतलब क्योशन के जो आंसर वह इसी के अंदर से आयते जैसे की बायोगेस वाला था तो वह भी आया था तो दोस्तों यह जो पेपर इससे अच्छे सब्ढ़ देना 20 नमबर इसके पक्के आएंगे नहीं आएंगे नगाइस तो आप चैनल सब्सक्राइब कर देना यह मेरा आप से 100% बाद है और दोस्त कोश्टर्ग में दिये गए अब इसे इनमें आपको गणना पहला क्योंशने खारीव की पसल है कौन सी है मक्का है ठीक है अगला क्योंशने मैलेरिया रोक का वाहा के देखो कोक्रोज नहीं होता तितली भी नहीं होगा मक्षी नहीं होगा तो उप्षय नमबर आइस का सही सही और ख़ी होगे तो नाइलोरन इसका सही आंसर होगा और इसका सही आंसर परिवक्री में उसको पीट कर चादरो नहीं परिवर्ट 상 कि वह हैं its है नाइट्रोमर इसलिए यंग आप लोगा यह भी नहीं होगा अब बात रही कोई दो यह विल्कुल एक तिन शीट की जैसे वो जाएगा यह बितन इन टुशीट से अगर यह पर अपर आपको देखो आप घबरा कब जाते याप चादरो और यार चादरो के से होगा तो एसा कुछ नहीं है आपको बस कंशूज करने के लिए दिया जाता है अगला समाप्त होने वाली प्राकृतिक संसादन प्राकृति यानि जो प्रकृति से हमें इस तो UK पेट्रोलियम बनता है इसके बोर्ट टाइम लगता है और बहुत जली से खदम कर रहे हैं तो पेट्रोलियम उप्शन नमबर देश का सही आंसर होगा अगला है वह अनुवन का कारण है सबसे बहुत है वह और मूलन के तोफोरेस्टेशिन इसे काते है दिफोरेस्टेशन यानि कि जो वन है उसका उन्मूलन का उन्मूलन मतलब कि जो वन है ने काटा जा रहा है यह उनके आग लगा जा रही है तो आपको बताना जेम्म proteg के लिए वन को कारना यहां पर शोड़ी है यह नितरों कारते में कि लीय यानि कि सूका पर जाता है ठीक है अपने कुछ दवाई भी बनाते हैं से तो इसका उप्शन नमबर 10 का उप्रोव सब इसका से अंसर होगा अगला क्योशन है आंतरिक निशेचन निशेचन होता क्या है इंटरनल फर्टिलाइजेशन यानि कि जो एसा फर्टिलाइजेशन एस यानि शेचन जो शरीर के अंदर हो किसके अंदर आंतरी के यानि की अंदर तो शरीर के अंदर और ये यानि मादा यहीए होगा तो मादा के शरीर में, अगर यहाँ पर आंधरी की जिगर बाहर, बाई यह होता, तो यहाँ पर मादा के शरीर के बाहर होता, तो इसका option number S का सही answer होगा, अगला की option है, नेमलिक में से संक्तापन वन जनतु है, यानिकी endangered wild animal, यहना जिनकी मतलब विलूतोने की कगार पे है, व अगर आपके दो option सही दिये गए, तो आपको किसी एक को कट कर लेना होगा, और इसका सही answer होगा, ठीके, अगला है मशीनों, मशीनों में ball bearing का उप्योग किया जाता है, बोल bearing का उप्योग किसके लिए किया जाता है, तो इसका option number S सही answer होगा, घर्चन को कम करने के लिए, य अगला है निम्न में से वाक्द्वनी की आवरती नियुन्तम होने की संभावना है किसमें पुरुष्की ठीक है अप्शन नम्मर से इसका सही आंसर होगा अगला है विदूत का सूचालक सूचालक मतलब विदूत पास हो जैसे कि आप लखड़ी देख लो अगर लाइट बोड अगला है जब काच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ते हैं तो छड़ में क्या आ जाता है जो करंट हो जाता है तो धनावेश हो जाती है यह चड़ है और कपड़ा रिनावेश हो जाता है तो पलस माइनस से क्या होगा करंट बनेगा अगर आपके पास जैसे की आपको कुछ चार इस्तिदी द kinetic whispering प्लस प्लस और प्लस है प्लस मैनस और मैनस स माइनस और मैनस से तो करंड किस में होगा देखो जैसे कि आपको चुमबक पता है चुमबकं में दो पॉल को जते हैं तब यह नहीं मिलदे यानि कि टब यह तो प्लस और प्लस आया है यानि कि धनावेश धनावेश जो पॉजिटिव जो चार्ज है वो होगा क्या तो नहीं होगा पॉजिटिव पॉजिटिव नहीं होगा माइनस माइनस तो रिन आविश भी नहीं होगा तो प्लस माइनस हो जाएगा हो जाएगा माइनस प्लस हो जाएगा हो जाएगा ठीक है यह चीज आपको समझ नहीं होगी इसके लिए अगला भुकंप आने के क्या कारण है इश्वर का प्रकॉप इश्वर का प्रकॉप एसा तो इसका अंसर होगा प्रिथवी की प्लेटों की गतिया अब देखो ये प्रिथवी है इसे समझो प्रिथवी प्लेटों से बनी गतिया जासे अपना शेरी एक अलग उधर्ण और अलग हो रही है तो यहां से क्या होरी बूकम पाने के संबावणा रहेगी अर्थ को एकाई लग व्यास कि हे प्रत्वी कि लेटों की विट्ञार प्रतों में लाथ में कि लाल ग्रह के नाम से आपको नहीं तो अगला है रुदीर में oxygen की वाहक शमता कम करने वाली गेस कौन सी है carbon monoxide ठीक है तो यह तो गए आपके objective type के question और यह 100% जो है इंग में से एक दो question तो आएगा है आगा है आपके एक दो number के 20 number इसके अंदर से आएंगे तो आप अच्छे से पढ़ लिजेगा 20 number इसमें से आपके 100% आएंगे मैं आपको गारंटी दे रहा हूं ठीक है अगला है उच्छी शब्द चाट कर आपको तिस्तानों की पूर्ती करनी है यहां पर यह आपको option दिये गया है तो देखो फर्स्ट फलीदार पोदों की जड़ों में क्या पाए जाते हैं तो rhizobium bacteria पाया जाता है अग साटी फर्सक्राथ किसके द्वारा होता है जीनाओं के द्मीने और सेटिंग फ्लस्टिक्ट फर्मॉसेटिंग फैस्टिक यानि की जो पीगलती नहीं उसको बिल्शल करने हो वह सिप एक बारी मार्ड क्हर्म पर बढ़न होगे ृसे एकंगática बापिस आप उससे कुछ नए क्यों कि दीन होगा हny प्लास्टिक यांग क्या र knew की सफीरद के सपद मैं और ऑज्म ऑच्ट से क्रिया क्रिया कर दात्विक ओक्साइड करती इस डियुक्साइड आ सकता है अगला है फिफ्थ ते रिक्तिस्तान जिवाश्म इंदन है तो क्या आ जाएगा इसका पेट्रोलियम ठीक है पेट्रोलियम किसे बने चट्टानी तेल देखो पेट्रोलियम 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 पेट्रो का मतलब होता है चट्टान ओलियम का मतलब होता है भी मेरा आपको इसकी वीडियो वैसे तो बता रखी यह सिंपल चीज आपने पड़ी प्रखोगा कि जो समुद्र रहता कि नीचे जो भी प्लांस होते हैं या फिर अनीमेल्स होते हैं तो उसके अंदर जब जाते हैं उस इससे फोर्स लगता, ज्यादा तेंपरेचर लगता और उससे वह एक्रविट पेरहसी पक्षी प्रवासी पक्षी माईग्रेटरी बड्स जैसे की यह ना अब जिसे आपको बता इन क्रेंग एक पक्षी मतलब मतलब जीवित रहने के लिए तो क्वासी आनी करना जीवित रहने के लिए तोNow लिखूआ गया प्रवासजी शुदुर शेत्रों से शुदृ यानि में जहां। उन शेत्रों से रितिस्तां परिवरतन के कारणổi पलायन करते हैं किसके परी वर्तन की है मौशन के पवर एंद snacks मैंरी ज़म होता है ना गर्मी से अगला है जूतों के तले रिक्तिस्तान किसके कारण गिस जाते हैं तो घर्षन के कारण फ्रिक्षन के कारण गिस जाते हैं अब यहां पर आपको तो टूफो बताने हैं सई और गल्त तो अवांचित है अपरिये द्भानी को संगीत करते हैं तो नहीं करते हैं तो इसका फोल्स आ जाएगा अगला है सजाती आवेश एक दूसरे को आकशिद करतेर जाती हैं ऑन Berligh जैसे जैसे कि प्लस और प्लस एक दूशे को अक्रिशित करतें नहीं करतें प्लस माइनस करतें यहां करतें तो एक जैसे सह जाती है नहीं कि एक ही जाती है तो प्लस प्लस एक ही जैसे है ना तो यह नहीं करतें तो इसका फोल्स आएगा ठीक है आगे देखते हैं आगे प्रत प्लतवी सोर-स परिवार का सबसे छोटा ग्राइए तो इस का आंसर होगा प्रत्वी सोर मेनल का सबसे छोटा ग्राइए नहीं है ठीक है सबसे छोटा का मरकरी और या निकी र키घ शुद्धि जल यानि कि जिसे पीडित ये लेब में काम आता है थना पर आपको पानी दियाक आ घ्राइड पीन के लिए नहीं पनी नहीं और जासे आपको पॉइन अगला है लोहे में शंख्षारित होने तता जंग लगने की प्रवर्ती होती है तो देखो लोहे जो भी मेटल होती है उसमें जंग कैसे लगती है देखो यह जैसे कि लोहाई लोहे के यह कोई प्लेट है इस पर जंग कैसे लगी कि जब इस पर पानी आएगा जब इस पर हवा और जब अच्टू ओ प्लस ओ टू मिलेंगे प्लस जो अफी है आपके आनिकी तो यह फोर्मूला बन जाएगा जंग का यह चीज आगा प्रोजेक्ट राइगर बांग के आकको इसका फेयांसर होगो अगला आप क्योशन देखिए आपको मिलान करना है कि अगला है एक प्रोटोजोवा प्रोटोजोवा किसका है मतलब क्या है प्रोटोजोवा तो देखो एक प्रोटोजोवा क्या है यह मलेरिया का कारक है प्रोटोजोवा हमें क्या आता है जो मच्छोर होता है वो आता है कपास कपास क्या है कपास एक प्राकृतिक रेशा है डीजल डीजल क तो ये प्रान मिला अगला प्रैंस मिटे के लिए नंबर नो पॉशन Обम बना रखने के लिए दो ऊंतके अद्ध ऐन सब्सक्राइब तो यहते हैं अलग अलग ऐसको फटडान से एक बार इसका इसका एक टोपिक जरूर देख्लेगे न cradle और खान आप आपको अलग लग बताना है कि होते क्या है अगला केरम खेलते हैं समय केरम बोड करने के लिए किसका हुपीयों किया जाता है तो किसकी अप ग्यार जाता है पौदर का पौोड को Between Steve जैसे कि Tobam P apartments भी बताओ ना यह केरम है आपकी जग होती है मानने की अब याप पर गोटी है यह आप जो आपके पास अब आप मार होगे तो यह दीर हैं यहले कि आप जो पौड़ डालताएं उसन प्रἋणीप बहते हैं थीछित जो हवाई जाज होता है जब नीचे उटरता है लेंड लेंडिंग होती तब भी वह आवाज करता है या फिक बीव वोशिंग मशीन एर कंड एसी देख लो आप वोशिंग मशीन बहुत सारी चीज़ों की आवाज करती है वह डिवाई से इस कुछ ची आंतर तो वह क्या करते ह मंगतों पर चाहँ कीज बिल्बग के लिए क्लास्टिक उसके भी हमादार नाम लिगी विष्व जंचन वार्मिन के लिए निद्म लिए उसका नाम लिए KOS को विश्व-श्नन यानिकि इ लोबlog के लिए कौनाराइक के लिए कौन सी जो हए गेस उत्तर दाई है तो कौन सी गेस उत्तर दाई है CO2 CO2 क्या करती ब्लैंकेट का काम करती जिसके जो अरते उसके अंदर गर्मी जादा रहती है तो अब यह पॉलूशन के कारण यह जो ओजन गैसे उसमें चेद हो गया तो जो सूरज की जो किरने है वह आरियोसी जब वह बा तो ग्लोबर वाण लीघ के कारेण होटी यह 조금 क्रीन आसी सब्सविए अब आप आपना पारठ कि पी करते हैं तो यहीं है पारण भी आप जो क्योश्न आंसर करते हैं तो पहला जो १श्यकृ शर ये säga फो है वहलाब खरीदने चाहिए क्यों कि यह संच्शिलेशित कमीज़्य कभशी जल्दी गर्म हो जाते यांनि जो इंसानों ने बनाए जो कपड़े हैं वह जल्दी से गर्म हो जाते लेकिन जो हमें प्लांट प्रकृति से मिलते हैं जैसे सूत हो गई शिलक हो गया तो यह क्यों हो कि गर्मियों में आपको सूती कमीजे खरीदने चाहिए क्योंकि जो शंचलेशी कमीजे होती है जल्दी गर्म हो जाती है और शरी में चिपगने लगती है इनके पहनने से पशीना भी अधिक आता है हवा को अंदर बार भी नहीं आने देती इसके वीपरी सूती गमीजों से लुवा अंधर बार आती सुख़ा देती तो आपको यहा पर सिंपल से बात करिक है चू त confess को पहना ची चूंक कि सोटी कपड़ाएं जो कपड़े है कि आपको नहीं पहनने चाहिए है क्योंकि सूती कपड़े कि अंदर गर्मी में मूनलब जो सद है अंदर बार आती चह site मैं आपको थीन कारण आपको बताने एक कारण का एक नंबर बिखातव ने लिख लेना है करोको पशसाब अपको कि आइरहन की बात कर लेता है आपनी आइरण की यसा दातूमें आइरहने ले लिया यह कि Inner पोटेशियम आपन ले लिए लिया तो दिखावट के अंदर आटू चमकदार होती है यह जर्वन होती काथोर्द होती है लेकिन अगात बर्दिन कोष्बलूं करना कार कार को करो इस पर साबुन के पानी से बरी बाक उलट जाए तो इस फर्ट पर आपके लिए चलना आसान हो गया कटीन अपने उत्तर में आपको कारण भी बताने है तो तीन नंबर का है तो आप आराम से मुझा तीन नंबर जैसे लिख दीजिएगा तो देखो संग मरमर क्या होता है जो ताज मेल को जिस पतर से बनाया गया है तो देखो यहां पर इसका अंशर हो जाएका साबुन का पाणि फश द्वॉरा प्रदान किये घर्शन बलको कम कर देता है इसलिए इस गीले फश पर चलना कठीन होता है ठीक हिए इसका आंसर हो ज तो आप बचाओगे तब आप मतलब आमें देखाओगा आग फाय बिगेट क्या करती पहले यह जो रहते हैं यानि कि जो खम्मय रहते हैं विजली कि इन्हें बंद कर देती है क्यों कि देखो आंसर देखो इसका आंसर है साधारन पानी विद्यूत का सूचालग होता है सूच तो आप बाहर सब्सक्रा निकल जाना जाहिए क्यों कि भूकाम से बचने के साउध्यान आप रखेंगे आपको यह बताना है तो देखो भूकंप जटके जैसे ही महसूस हो तुरंत आपको उस घर में से बाहर खुली जगह पर निकल जाना चाहिए क्योंकि जो घर रहता है उस पर सामन वगेरा तूटेंगे तो आप पे भी आ सकते हैं इसलिए बताया गया है बड़ी इमारत बिजली के खंबो और पेड़ों से दूर ही बना लेनी चाहिए क्योंकि जो पेड़ उते हैं जो धनावेश रहता है वो ज्यादा रहता है और जो क्लाउड रहता है तो धना विष्ट रहता है और जो पेड़ रहते हैं उनसे दूरी बना के रख लेना अगला भूकम आने के बाद बाहर निकलने के लिए लिफ्ट का इसमाल बिल्कुल भी ने करें लिफ्ट बंद हो सकती ही और वो जो है अमलब कंड़क्टर है किसका बिजली का तो आपके जो बिज विश नहीं होगा तो अब अगला सावार सोर परिवार का नाम की चितर आपको बनना दलब नाम भी लिख्तना आपको चितर भी बनना तो तो देखो यह रहा, यह सूरज है, इधर शुक्र है, बुद्धे पहले, फिर शुक्र है, प्रत्वी, मंगल, फिर आपके आजाएगा, ब्रहसपती, शानी, यूरेनस, नेप्चुनी, यह आपकी जो है, अगला है, सी एनजी, सी एनजी, यानि की कमपेज नेचुरल गेस, और लपीज, लपीज, लिक्वीड पेट्रोलियम गेस, का इंदन रूप में उप्या करने से, क्या लाब है, यह मैं लब, क्या लाब है इनके, तो यह आपको बताने, तो इनके लाब भी मैं आपको बता देता हूँ, स कि एनजी का उप्यों करने वाले वाहनों के लिए कम रख रखाऊ लागत, यानि की कम पैसे में आपके, सी एनजी का उप्यों हो जायागा, जितना पेट्रोल डिजल का खर्चा देते हूँ, से कम रूपे में आपको घायागा, छेल या, वाशपी करन के माधियम से, इंदन वगेरा भी नहीं होता है आसानी से यह तो होगे ना एक स्वच्छ जलने वाला इंधन जो गेस कुकुर में धुआ नहीं बनाता कोईले की तुलना में कम मात्रा में कारबन डायोकसाइड का उतबादन करता है जिससे कि आपके जो पोलीशन है वो कम होगा ठीक है और भगवान यह तो आपको नामें की चित्र बनाना नर्जन अन्तन यान एक मेल रिप्रोडूक्टिव सिस्टम का तो यह देखो आपके लिए में चित्र भी लेगा है और यहां पर नुट्राश्य जहां पर आपके मुत्र जमावा रेता है मुत्र वाहीं निया रहती जहां से मतलब पीना खाओगे फिर जब आपके जो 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 चीज आपके बेकार रहेगी जो अब अपन कुछ भी खाना काते है पानी पीए तो वहां पर जो नूट्रेशन हैंगे वह शरी ले लेगा अपने अंदर है ना लेकिन फिर जो चीज बच्छी भी जो बेकार है जैसे आप कु अब दालेता है ना तो असमें कि इसमें कोई बात नहीं है यहां पर शुक्रवाईनिया है प्रोटेस्टिव गरंती है मुत्र मार गया से जो पी आपके मुत्र बाहर आएगा पीर यह पूटी का है स्थम उपतक है यहां पर अंड़कोश की जो थेली है और यहां पर करने के लिए क्या जाता है आपको समझाने चार नंबर गार्शन है और दूसरा है सीचाई के से कहते हैं जल से इंडिक्षन करने वाली से चाहिए कि दो वीदियों कहना दो वीदिया एक चिड़काव तंत्रे और एक डिप सिस्टम है तो अपन यह वाला कर रहे हैं इरिगे जाहां जल कमात्रा में उपलब्द हो जा जल कम हो किया जाता है इस वीदियों के उपर गूमने मैं देखो होता क्या है इस वीदियो में बताओ ना जो यह जो आपके थी खेते कहते हैं यहां पर इस प्रकार के पाइप लगा दी जाते हैं आपके यह नोजल में मोटे लगी नेकाव पानी मुह पाइप से बेज जाता है तो यह घूम स्गंधें हुए नोजल के बाहर निकल जाता है वो पोदों में वश्चा की बाती चड़का होता है बालु मिट्टी के लिए यह है विदी अत्यंद पानी नहीं हो इस वीदी को उप्यों करने से जल वेर्थ नहीं जाता ठीक है यह वीदी फल्दार पोदो बगीचों और वरक्षों को पानी देने के लिए सर्वतम वीदी यह जल की कमी वाले शेत्रों के लिए अधिक उप्यों पर आपके बहुत मतलब पानी जादा हो तो अगर आपके पास जमीन भी कम है आपके पास पानी भी कम है तो ड्रिप जिस्टेम आपके लिए बढ़िया चीज रही है अगला केशन है वनोन मूलन का अर्थ बताई है और इसके कार्णों का उल्ले का आपको गरना है चार नंबर का है और अथवा में है रेट डाटा पु को दो पास जाला क्यारद रहें हर्क है यह सिस्टेम आपको बिछ निवथितं का आपको बढ़न का बढ़न का बढ़ना जिससे भाव suppress मान रेलवे लाइन सड़कों इमारतों शेक्षिक संस्थानों यानि कि जैसे स्कूल और कॉलेज यह कुछ इंटर्वी की जगवती है वैसी उद्ध्यों को आधी को स्थापित करने के लिए भूमी की मांग बढ़ी है ठीके अगरा है मानव दुआरा वन्य वन्य जन्तु का श यह कुछ नहीं है लेकिन यह दोनों मानों नीर्मत यान्य कोने जो मानों नीर्मत कारण भर्वर बंढर नौ अगला मच्छर अपने पंखों को 500 कंपन एक सेकंड में वह 500 बार अपने पंखे वह फेलाएगा है ना तो आपको सेकंड के ओशद दर से कंपित दुवनी उत्पन करता है कंपन की आवर्ती वह आवर्त काल याद की जाने कि टाइम पीजेड और फिक्वेंस से याद करने आपको और में है निम्लिजल वाद्य अंत्रों में से किस भाग में ध्वनी उत्पन होती है आपको बता रहा है मंजीरा में कहां पर होती है बासूरी में कहां से होती है तो देखो अपन ये वाला कर रहे है उपर वाला तो देखो इसका फोर्मूला होता है अपन को क्या निकालना है आ अंगलीश में आपको बताता हूं, Obstacles upon time जो है, time कितने हो, सेकिंड में है तो आपर अस लगा दो, Obstacles कितने अपने पास 500 है, ठीक है, अब नीचे कम पन्पन एक सेकिंड में कर रहा है तो एक यहा पर लिख देंगे, तो एक बट्टे में 500 हो जाएगा उपर एक बट्टे में पांच उब्स्टिकल्स एक हो गया तो टाइम अपॉर्ण अप्स्टिकल्स इसमें हो जाएगा एक बंटे पांच सो आवतकार एक बंटे 500 सेकंड इसको इसको पर डिवैड कर देंगे तो जीरो पॉन जीरो जीरो दो सेकंड इसका सही आंसर होगा यानि कि व क्या कर रहा है आपको बताने एक उपढ़ का एग नंबर इसमीं आपको benefit है वाई फ्रिदूशन से क्या अशर है। वाईव प्रदूशन के हानिकारत क्रभाव का आपको उल्ले करना है तो देखो इसका آंसर क्या हो जाएगा जल्प्रदूशन को रोकने के उपानिन प्रकार के हैं जहां तक संभव हो किसी भी प्रकार के अप शिर्ट या अप शिर्ष्ट युक्त बहिस्त्राव को जलाश्यों में मिलने नहीं दिया जाना चाहिए अगला है घरों से निकलने वाली मलिन जल तथा वाहित मल को एकत्रित एक शोधन सयंत्रों से पूर उप्चार के उपरांच ही नदी या तालाबों में विसर्जित किया जाना चाहिए संबग हो तो इस परकार से उप्चाराची जल का उप्यों खेतों में सीचाई के लिए किया जाना चाहिए सीचाई में आपको बताया ना भी अगला है पे जल इस प्रोतो यानि पीने के जल के इस तो जैसे तालाब नदी इत्यादी है तो इन चारों और दिवार बनाकर वि पीने जैसे लायक रोखो अगर आहें जलाशों के आस पास गंकी करने उनमें नहाने कपड़े दोने इत्यादी को रोगना चाहिए जिससे गंदी की साबुन तथा वन्ने अन्य प्रक्षाल्य पदात जल में ना मिलने पाएं तो यह आपका थांस है तो यह आपने पाट जो तो बीस नमबर आपके पक्के हैं यह गैरंटी दे रहा हूं मैं आपको तो बीस नमबर आपके पक्के हो चुके हैं आपको congratulations बोलता हूं